जय हिंद दोस्तों, Master ji info चैनल पर मैं भवेश कुमार आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं Gyan Bindu GS academy द्वारा जो बिहार दरोगा का पैड टेस्ट चलाया जा रहा है दोस्तों, उसका प्रैक्टिस सेट नंबर फोर। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ज़्यादा से ज़्यादा आंसर देने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है, और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहला प्रश्न है, जैनियों का विश्वास है कि जैन मत चौबीस तीर्थंकरों की शिक्षकों का परिणाम है। इस कथन के आलोक में निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्धमान महावीर के विषय में सही है? तो कौन सा महावीर विषय के बारे में सही है यह कथन पहचानना है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो, हो जाएगा। वे अंतिम और चौबीसवें तीर्थंकर थे जिसे इस नए धर्म का संस्थापक नहीं माना गया बल्कि वर्तमान धार्मिक संप्रदाय का सुधारक माना गया है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा नंबर प्रश्न है, कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित में से किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? तो अशोक महान ने बौद्ध धर्म को अंगीकार कर लिया, बौद्ध धर्म को मानने लगा। तीसरा नंबर प्रश्न है, सुल्तानी युग में बौद्धों की कौन सी शाखा सबसे प्रभावशाली थी? तो कौन सी शाखा सबसे ज़्यादा प्रभावशाली थी दोस्तों? तो वज्रयान शाखा, वज्रयान शाखा। नेक्स्ट चलते हैं फोर्थ नंबर प्रश्न, सूची एक और सूची दो को मिलान करना है दोस्तों। तो सूची एक और सूची दो को देख लेते हैं। एक तरफ राजा है और एक तरफ दूसरा, एक तरफ राजा है एक तरफ राज है, ठीक है। राजा और राज में हम लोगों को मिलान करना है दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले प्रद्योत जो राजा था कहाँ का था? अवंती का राजा था, प्रद्योत अवंती का राजा था। उसके बाद बात करें दोस्तों उदयन, उदयन कहाँ का राजा था? तो उदयन जो था दोस्तों, उदयन यह मगध का राजा था। सॉरी दोस्तों, उदयन जो था यह वत्स का राजा था, उदयन वत्स का राजा था। वहीं प्रसन्नजीत जो था दोस्तों, प्रसन्नजीत के बारे में बात करें तो यह कौशल का राजा था। वहीं अजातशत्रु जो था मगध का राजा था। तो इस तरह से चारों मिलान हमारा सही हो जाएगा और ऑप्शन नंबर यहाँ पर देख सकते हैं सी जो है यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। पांचवा नंबर प्रश्न की बात करें दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन प्राचीन भारत की श्रेणी व्यवस्था के बारे में असत्य है? तो असत्य कथन को यहाँ पर पहचानना है। तो देख सकते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर डी में श्रेणी व्यवस्था मात्र उत्तर भारत में प्रचलित थी, तो यही ऑप्शन नंबर जो डी है यह यहाँ असत्य हो जाएगा, जबकि श्रेणी व्यापारियों और कारीगरों का संगठन था, बिल्कुल सही हो जाएगा। उत्पादित वस्तुओं की गुणवत्ता और कीमत संबंधित श्रेणी द्वारा निर्धारित की जाती थी, ये भी सही है। श्रेणी अपने सदस्यों के आचरण पर भी नियंत्रण रखती रखा करती थी, ये भी सही है। तो कौन सा कथन असत्य है ये पहचानना था, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। छठा नंबर प्रश्न है दोस्तों कि मगध का कौन सा सम्राट अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता था? तो वह कौन था दोस्तों? तो वह था महापद्मनंद। महापद्मनंद अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता था। सातवां नंबर प्रश्न है, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई थी? तो पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम अपनी राजधानी चंद्रगुप्त मौर्य ने बनाई थी। Option number A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो Master ji info को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आठवां नंबर प्रश्न है, गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद था। तो गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद अश्मक महाजनपद था, जो कि, जो कि दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद है। अश्मक की राजधानी पोटना या पाटन है। नेक्स्ट है नाइन नंबर प्रश्न, मध्यकालीन भारतीय राजाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है दोस्तों? तो देख सकते हैं फिरोज शाह तुगलक जो था, फिरोज शाह तुगलक ने गुलामों को एक अलग विभाग दीवान ए बंदगान स्थापित कराया। फिरोज शाह तुगलक ने गुलामों के लिए एक अलग विभाग दीवान ए बंदगान स्टार्ट किया, यही यहाँ पर कथन सत्य हो जाएगा। दसवां नंबर प्रश्न की बात करें दोस्तों, तुगलकनामा के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो तुगलक तुगलकनामा के रचनाकार अमीर खुसरो माने जाते हैं। अमीर खुसरो ने आठ सुल्तानों के शासन में शासन किया। ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस राजवंश के अंतर्गत विराजत का चरम उत्सव हुआ? इसका राइट आंसर होने वाला है दोस्तों तुगलक शासनकाल में। नेक्स्ट चलते हैं बारहवां नंबर प्रश्न की बात करते हैं, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी हुई थी? तो देवी लक्ष्मी की आकृति वाला सिक्का मोहम्मद गौरी के शासनकाल में बना हुआ था। दक्षिण अभियान के क्रम में किसने मलिक काफूर को विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्रदान किया? मलिक काफूर ने यह हीरा सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी को भेंट किया। तो थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रताप रुद्रदेव ने कोहिनूर हीरा प्रदान किया था। फोर्टीन नंबर प्रश्न है, मराठों की स्वतंत्रता के युद्ध का नेतृत्व किसने किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ताराबाई ने। फिफ्टीन नंबर प्रश्न है, पेशवा पद प्राप्त करने के लिए किस मराठा ने अंग्रेजों से सहायता मांगी जिसके फलस्वरूप प्रथम आंग्ला मराठा युद्ध हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा Raghunath Rao, option number A. Sixteen number प्रश्न है, अष्टप्रधान के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है यह पहचानना है दोस्तों। शिवाजी सदैव अष्टप्रधान के संयुक्त निर्णयों को मानता था, बिल्कुल सत्य है। दूसरा है, पंडित तथा न्यायाधीश भी सैन्य संचालन के लिए बाध्य थे, ये यहाँ पर गलत हो जाएंगे। सेनापति सेना का सर्वोच्च कमांडर होता था, ये भी यहाँ सही है दोस्तों। पेशवा सर्वाधिक महत्वपूर्ण मंत्री था किंतु अन्य उसके अंतर्गत नहीं थे, ये भी यहाँ पर गलत हो जाएंगे। पहला और तीसरा जो है दोस्तों कथन सत्य है, इसका ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं, ठीक है।
तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, option number C right answer हो जाएगा, एक और कथन तीन सही है। चलते हैं नेक्स्ट सेवेंटी नंबर प्रश्न की बात करते हैं। सेवेंटीन नंबर प्रश्न है, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में पानीपत का तीसरा युद्ध के समय कौन पेशवा था? तो पानीपत का तीसरा युद्ध के समय बालाजी बाजीराव पेशवा थे। अठारहवां नंबर प्रश्न की बात करें, अंग्रेजों ने मराठाओं के साथ सूरत की संधि पर कब हस्ताक्षर किए थे? कब हस्ताक्षर किए थे दोस्तों? तो ये सात मार्च सत्रह सौ पचहत्तर को हस्ताक्षर किए थे अंग्रेजों। नाइनटीन नंबर प्रश्न की बात करें, किस व्यवस्था में ने संगठित मराठा साम्राज्य को असंगठित समूह में बदल दिया? तो ये कौन सा व्यवस्था था? तो ये सरजामी व्यवस्था था, ऑप्शन नंबर ए। ट्वेंटी नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित पेशवाओं का काल क्रमानुसार संयोजित कीजिए। तो सबसे पहले बालाजी विश्वनाथन आए, उसके बाद बाजीराव, उसके बाद बालाजी बाजीराव, उसके बाद माधवराव प्रथम। तो यहाँ पर जो क्रम में ही दिया गया है, ठीक है, सभी अपने क्रम पर हैं। ट्वेंटी वन नंबर प्रश्न की बात करें, किस संधि से छत्रपतियों ने पेशवा को पूर्ण अधिकार दे दिया? किस संधि के तहत दे दिया दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा संगोली की संधि के द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न, अष्टप्रधान समिति का विघटन किसने किया था? तो अष्टप्रधान समिति का जो विघटन है दोस्तों, यह संभाजी द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित नहीं है भारतीय संविधान के अंतर्गत कौन? तो पंचायत भाग नौ में बिल्कुल सही है, नगर पालिका नौ का क में बिल्कुल सही है, सहकारी समिति भाग नौ का ख में बिल्कुल सही है, जबकि अधिकरण भाग दस में नहीं है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर यहाँ जो डी है वही यहाँ सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी फोर नंबर प्रश्न, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है दोस्तों। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय, कितने प्रकार की स्वतंत्रता और कितने प्रकार की समानता एवं मातृत्व का क्रम बतलाना है। तो कितने प्रकार के न्याय के बारे में चर्चा है दोस्तों? तो संविधान में तीन प्रकार के न्याय, पांच प्रकार की स्वतंत्रता, दो प्रकार की समानता, एक प्रकार का भ्रातृत्व की चर्चा है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है दोस्तों, ठीक है। ट्वेंटी फाइव नंबर प्रश्न है, निम्न शब्दों पर विचार करें, निम्न शब्दों पर विचार करें और इनका क्रम हमें बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आएगा? तो सार्वभौमिक सबसे पहले आएगा, उसके बाद समाजवादी आएगा, उसके बाद धर्मनिरपेक्ष आएगा, उसके बाद प्रजातांत्रिक आएगा। इसलिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स नंबर प्रश्न, संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कूट का सहायता से बताइए कि इनमें कौन सा सही है, कौन सा सही है। पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंतोगत्वा उद्देशिका बना, बिल्कुल सही है। इसकी प्रकृति जो है न्याय योग्य नहीं है, ये भी बिल्कुल सही है दोस्तों। तीसरा हम लोग देख लेते हैं, तीसरा और क्या लिखा हुआ है।
तीसरा जो लिखा हुआ है दोस्तों, इसका संशोधन नहीं किया जा सकता, गलत है दोस्तों, इसका संशोधन किया जा सकता है। संविधान के विशिष्ट प्रावधानों में यह रद्द नहीं कर सकता है, ये बिल्कुल सत्य है। तो एक, तीन और चार सही है, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। 27 नंबर प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द सन 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? तो कौन सा शब्द सम्मिलित नहीं था दोस्तों? तो यह अखंडता शब्द सम्मिलित नहीं था। सभी व्यक्ति पूर्णता और समान रूप से मानव हैं, यह सिद्धांत जाना जाता है। तो यह सिद्धांत किस नाम से जाना जाता है? तो सार्वभौमिकता नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट चलते हैं 29 नंबर प्रश्न, भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक के रूप में आर्थिक न्याय का किससे उपबंध किया गया है? किससे उपबंध किया गया है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा उद्देश्यका और राज्य के नीति निर्देशक तत्व से जो है उपबंध किया गया है। थर्टी नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की उद्देश्यका संविधान का भाग है? तो किस विवाद में कहा गया है दोस्तों कि उद्देश्यका संविधान का भाग है? तो ये बम्बई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया में कहा गया है कि उद्देश्यका संविधान का भाग है। थर्टी वन नंबर प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया? तो थर्टी वन का राइट आंसर होगा दोस्तों बयालीसवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा। नीति निर्देशक तत्वों को कार्यान्वित करने के लिए क्या मूल अधिकारों का हनन हो सकता है? तो क्या मूल अधिकारों का हनन हो सकता है दोस्तों? तो कुछ का, कुछ का हनन हो सकता है। थर्टी थ्री नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत नहीं है? राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत इनमें से कौन सा नहीं है, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय शांति को प्रोत्साहन बिल्कुल सही है, चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना बिल्कुल सही है, गोवध निषेध बिल्कुल सही है, निजी संपत्ति का समाप्ति ये गलत यहाँ पर हो जाएगा, option number D. Thirty four number प्रश्न की बात करते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायपालिका कार्यपालिका का पृथक्करण का उल्लेख किया गया है? तो यह किसमें किया गया है दोस्तों? तो यह किया गया है अनुच्छेद 50 में। अनुच्छेद 50 के तहत न्यायपालिका और कार्यपालिका स्वतंत्र किए गए हैं, अलग-अलग किए गए हैं। थर्टी फाइव नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक संवैधानिक संशोधन बयालीसवें संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों को में नहीं जोड़ा गया था? तो कौन सा नहीं जोड़ा गया था बयालीसवां संवैधानिक संशोधन द्वारा, यह प्रश्न पूछा जा रहा है। तो थर्टी फाइव का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सभी नागरिकों के लिए समान आचार संहिता, यह बयालीसवां संवैधानिक संशोधन द्वारा नहीं जोड़ा गया था।
36 नंबर प्रश्न है, मूलभूत संविधान में कौन सा भाग में राज्य लोक कल्याण संकल्प सम्मिलित की गई है? तो 36 का राइट आंसर होगा दोस्तों राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, ऑप्शन नंबर डी। उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है दोस्तों? तो कहा जाता है भाबर प्रदेश, ऑप्शन नंबर डी। पूर्वी धौली गंगा सहायक नदी है, तो पूर्वी धौली गंगा किसकी सहायक नदी है? तो काली नदी की सहायक नदी है, option number B. 39 number प्रश्न है, बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? तो बिहार के पटना जिले में गंगा नदी की लंबाई सबसे अधिक है, उसके बाद भागलपुर जिले में है। तो देख सकते हैं 40 जो नंबर है दोस्तों उसको हम लोग देख लेते हैं। 40 नंबर में क्या कह रहा है, तीस्ता नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब बताना है कौन सा कथन सही है। तीस्ता नदी का उद्गम वही है जो ब्रह्मपुत्र का है, लेकिन यह सिक्किम से होकर बहती है, बिल्कुल गलत है। रंगीत नदी की उत्पत्ति सिक्किम में होती है और यह तीस्ता नदी की एक सहायक नदी है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, तीस्ता नदी भारत एवं बांग्लादेश के सीमा पर बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है, बिल्कुल गलत है। तो केवल यहाँ पर दो सही है, तो इसका option number B right answer हो जाएगा, केवल दो सही है। 41 नंबर प्रश्न है, कृष्णा नदी जल विवाद किस राज्यों के मध्य है? तो कृष्णा नदी जो जल विवाद है दोस्तों यह आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक के मध्य है। Option number A is the right answer. 42 number प्रश्न की बात करें, प्रायद्वीप भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली नदियों का उत्तर दक्षिण का सही क्रम क्या है? तो उत्तर दक्षिण का सही क्रम यहाँ पर बताना है दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले स्वर्णरेखा, उसके बाद महानदी, उसके बाद गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी, उसके बाद वेगई, इसलिए ऑप्शन नंबर ए ही यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। 43 नंबर प्रश्न है, नदियों की लंबाई के अवरोही क्रम में गोदावरी, महानदी, नर्मदा व ताप्ती का सही अनुक्रम कौन सा है? तो सही अनुक्रम यहाँ पर बताना है दोस्तों, देख लेते हैं इसका ऑप्शन। तो इसका जो सही अनुक्रम होगा ये हो जाएगा पहले गोदावरी, उसके बाद नर्मदा, उसके बाद महानदी, उसके बाद ताप्ती, इसलिए ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। 44 नंबर प्रश्न है, कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है? तो उड़ीसा में अपना डेल्टा कौन बनाती है? तो महानदी बनाती है, option number B. 45 number प्रश्न है, हंगरी सहायक नदी किसकी है? हंगरी जो है किसकी सहायक नदी है, ये प्रश्न पूछा जा रहा है दोस्तों। तो हंगरी जो है तुंगभद्रा की सहायक नदी है। 46 नंबर प्रश्न है, पूर्व की ओर बहने वाली भारत की निम्नलिखित नदियों में से किस एक में निम्नावलय के कारण विभ्रंश घाटी रिफ्ट वैली है? तो 46 का यहाँ पर राइट आंसर होगा दामोदर, दामोदर नदी। नेक्स्ट है 47 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित नदियों में से कौन सा अध्यारोपित नदी का उदाहरण है? तो अध्यारोपित नदियों का उदाहरण कौन है? तो चंबल नदी है।
घाघरा नदी गंगा नदी में मिलती है, तो घाघरा नदी जो है गंगा में कहाँ मिलती है दोस्तों? तो यह छपरा के निकट मिलती है, ऑप्शन नंबर बी। आल्प्स पर्वत श्रेणी निम्न में से किस देश का हिस्सा नहीं है? आल्प्स पर्वत श्रेणी जो है किस देश का हिस्सा नहीं है दोस्तों? तो यह इंग्लैंड का हिस्सा नहीं है, जबकि फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया में आल्प्स पर्वत का कुछ हिस्सा है। ड्राकेसबर्ग पर्वत है, ड्राकेसबर्ग जो पर्वत है दोस्तों यह दक्षिण अफ्रीका में है, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा एक झील तंजानिया और युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो वह कौन सा झील है दोस्तों? तो वह झील हो जाएगी विक्टोरिया झील, तंजानिया और युगांडा के बीच सीमा बनाती है। 52 नंबर प्रश्न है, पेरू की राजधानी क्या है? तो पेरू की जो राजधानी है ये लीमा है। कोरल रीफ या जीवाश्म पट्टी प्रायः कहाँ पाई जाती है? तो यह कहाँ पाई जाती है दोस्तों? तो यह पाई जाती है कर्क एवं मकर रेखा के बीच तटीय क्षेत्रों पर। नेक्स्ट है 54 नंबर प्रश्न है, वायुमंडल कई प्रकार के वायुमंडल कई प्रकार के गैसों का मिश्रण है से बना है। पृथ्वी के नज़दीक वायुमंडल में मुख्यतः पाई जाती है। तो पृथ्वी के नज़दीक के वायुमंडल में कौन सी गैस पाई जाती है दोस्तों? तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर ए। मानव की कौन सी क्रिया जलवायु से सर्वाधिक प्रभावित होती है? तो मानव की कौन सी क्रिया जलवायु से सर्वाधिक प्रभावित होती है दोस्तों? तो ये हो जाएगी कृषि। क्या हो जाएगी दोस्तों? कृषि जो है सर्वाधिक प्रभावित होती है। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सर्वाधिक तापन उत्पन्न करने में योगदान नहीं है? तो 56 का राइट आंसर हो जाएगा सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड। 2022 के एशियन गेम्स कहाँ आयोजित किए गए? तो 2022 के जो एशियन गेम्स थे दोस्तों यह आयोजित किए गए हैं चीन में, ऑप्शन नंबर बी। SEZ का पूर्ण रूप क्या है? कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो special economic zone, option number C. निम्नलिखित में कौन सा एक देव नृत्य है? देव नृत्य के बारे में यह प्रश्न पूछा जा रहा है, तो कुचिपुड़ी जो है दोस्तों एक देव नृत्य है। निम्नलिखित में कौन सा एक सरोद वादक नहीं है? तो सरोद वादक इनमें से कौन नहीं है दोस्तों? तो अल्लाह रखा खां सरोद वादक नहीं है, जबकि अली अकबर खां सरोद बजाते हैं, अलाउद्दीन खां सरोद बजाते हैं, अमजद अली खां सरोद बजाते हैं। इसमें अमजद अली खां सर्वाधिक बार पूछा जाने वाला प्रश्न है। 61 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में भारत में विमुद्रीकरण का कौन सा औपचारिक उद्देश्य नहीं है? तो कौन सा औपचारिक उद्देश्य नहीं है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वव्यवहार के अंक तरीकों का अधिक उपयोग, ऑप्शन नंबर बी। 62 नंबर प्रश्न है, बैंकिंग चैनल के माध्यम से सर्वाधिक तेज घन अंतरण सिस्टम क्या है? तो 62 का यहाँ राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्र इलेक्ट्रॉनिक निधि अंतरण। टीजर ऋण क्या है दोस्तों? तो टीजर ऋण के बारे में यह प्रश्न पूछा जा रहा है। तो टीजर जो ऋण है यह आरंभ में ब्याज की दर कम रहती है और बाद के वर्षों में यह अत्यधिक बढ़ जाती है, ऑप्शन नंबर सी।
64 नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ उनहत्तर में निम्नलिखित में से किस बैंक का राष्ट्रीयकरण नहीं हुआ था दोस्तों? तो किस बैंक का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर में नहीं हुआ था यह प्रश्न है। तो भारतीय स्टेट बैंक का नहीं हुआ था राष्ट्रीयकरण, जबकि पंजाब नेशनल बैंक का हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में, बैंक ऑफ इंडिया का उन्नीस सौ उनहत्तर में राष्ट्रीयकरण, बैंक ऑफ बड़ौदा का उन्नीस सौ उनहत्तर में राष्ट्रीयकरण हुआ था। 65 नंबर प्रश्न है, क्रेडिट कार्ड डैश के नाम से भी जाना जाता है। तो क्रेडिट कार्ड जो है प्लास्टिक मनी के नाम से भी जाना जाता है, ऑप्शन नंबर डी। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य एस्बेस्टस का सर्वाधिक उत्पादक है? तो एस्बेस्टस का यहाँ पर सर्वाधिक उत्पादक जो होगा दोस्तों यह हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान एस्बेस्टस का सर्वाधिक उत्पादक राज्य है। भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारत हीरा जो संस्थान है दोस्तों यह सूरत में स्थित है, गुजरात में। नेक्स्ट है, संवैधानिक स्थिति के अनुसार खनिजों पर किसका अधिकार है? तो खनिजों पर किसका अधिकार है दोस्तों? तो राज्य सरकार का अधिकार है, option number A. National mineral development corporation of India की हीरो की खान कहाँ है? तो 69 का राइट आंसर होगा दोस्तों पन्ना में। पन्ना मध्य प्रदेश में पड़ता है दोस्तों, ये भी हमें याद रखना है। 70 नंबर प्रश्न है, 2000 रुपए के भारतीय बैंक नोट पर छापा मंगलयान क्या दर्शाता है? तो यहाँ पर मंगलयान जो 2000 पर छापा गया है दोस्तों यह क्या दर्शाता है? अंतरिक्ष में भारत का पहला उद्यम दर्शाता है मंगलयान, जो कि 2000 रुपए के नोट पर दर्शाया गया है। 71 नंबर प्रश्न है, कोरेलाइड, कोरेलाइड जड़ें पाई जाती है। तो कोरेलाइड जो जड़ें हैं दोस्तों यह साइकस में पाई जाती है, ऑप्शन नंबर सी। एफ्ला विष किससे बनता है? तो एफ्ला जो विष है यह कवक द्वारा बनाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। वनस्पति जगत में निम्नलिखित में से किसको जल स्थलचर यानी कि उभयचर कहते हैं? तो 73 का राइट आंसर होगा ब्रायोफाइटा को उभयचर यानी कि जल स्थलचर कहते हैं। 74 नंबर प्रश्न है, हाइड्रा की स्रावी कोशिकाओं में कौन सा सहजीवी शैवाल मिलता है? तो कौन सा सहजीवी शैवाल मिलता है दोस्तों? यूक्लोराइड, यूक्लोरेला, यूक्लोरेला, option number A. 75 number प्रश्न है, मूंगफली का वानस्पतिक नाम क्या है? तो मूंगफली का वानस्पतिक नाम एरिकस हाइपोजिया है, option number C. 76 number प्रश्न है, हल्दी चूर्ण टार्मेटिक पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो 76 का राइट आंसर होगा दोस्तों सूक्ष्म प्रकंद से, option number C. 77 number प्रश्न है, केसर उत्पन्न होता है। तो केसर किससे उत्पन्न होता है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रोकस के वातिक वातिकरा एवं वर्तिकाग्र से, ऑप्शन नंबर सी। कपास संबंधित है किससे दोस्तों? तो कपास किस कुल से संबंधित है ये प्रश्न पूछा जा रहा है, तो ये मालवेसी कुल से संबंधित है कपास। नेक्स्ट है, निम्न में कौन बहुकोशिकीय जीव है? तो कौन सा बहुकोशिकीय जीव है 79 में पूछा जा रहा है, तो युगलिना जो है बहुकोशिकीय जीव है, ऑप्शन नंबर ए।
चलते हैं 80 नंबर प्रश्न की बात करते हैं। केल्प प्राप्त होता है, तो केल्प कहाँ से प्राप्त होता है दोस्तों? तो केल्प जो है यह समुद्री शैवालों से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, लोटनिक, स्थैतिक और सर्पी घर्षण के कारण बलों को व्यवस्थित किया जाए तो सही व्यवस्था क्या होगी? तो सही व्यवस्था क्या होगी दोस्तों? तो सही व्यवस्था स्थैतिक, सर्पी, लोटनिक होगा, ऑप्शन नंबर सी। घर्षण गुणांक, घर्षण गुणांक के बारे में यह कथन है दोस्तों, तो यह कथन को हम लोगों को जानना है। 82 में पूछ रहा है घर्षण गुणांक एक विमाहीन राशि है। घर्षण गुणांक एक विमाहीन राशि है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। 83 नंबर प्रश्न, रोरी युक्त सड़क की तुलना में बर्फ पर चलना कठिन होता है क्योंकि क्योंकि पैर तथा बर्फ के मध्य घर्षण बल रोरी एवं पैर के मध्य घर्षण बल की तुलना में कम होता है, इसीलिए बर्फ का चलना कठिन होता है। 84 नंबर प्रश्न है कि किसी नियत प्रक्षेपण वेग के लिए पिंड का परास अधिकतम तब होता है जब उसे प्रक्षेपित किया जाता है क्षितिज तल से क्षितिज तल से 45 डिग्री के कोण पर। 85 नंबर प्रश्न है, अगर किसी वस्तु को यू प्रारंभिक वेग से ऊपर फेंका जाए तो वस्तु द्वारा तय की गई दूरी अधिकतम ऊंचाई एच मान कितना होगा? तो अधिकतम ऊंचाई एच मान यू स्क्वायर बटे टू जी होगा। एक लड़का गेंद को 100 मीटर ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका फेंक सकता है तो वह गेंद को कितनी अधिकतम क्षैतिज दूरी तक फेंक सकता है दोस्तों? तो ये वह जो अधिकतम 200 मीटर क्षैतिज दूरी तक फेंक सकता है। एक शिकारी वृक्ष पर लटके एक बंदर के सिर को लक्ष्य करके गोली चलाता है। गोली चलाते ही बंदक बंदर कूद जाता है। वैसी दशा में गोली कहाँ जाएगी? तो वैसी दशा में जो गोली है दोस्तों बंदर के सिर में छेद कर देगी, ऑप्शन नंबर ए। 88 नंबर प्रश्न है, किसी लिफ्ट में बैठे व्यक्ति को अपना भार कब अधिकतम मालूम पड़ता है? तो 88 का राइट आंसर होगा दोस्तों, जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो तब लिफ्ट में बैठे व्यक्ति का भार बढ़ता हुआ प्रतीत होता है। 89 नंबर प्रश्न है, गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होगा? तो गुरुत्वीय त्वरण का जो मान है दोस्तों ये पृथ्वी के अक्षांश पर निर्भर करता है, ऑप्शन नंबर डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 19 नंबर प्रश्न, 19 नंबर प्रश्न की बात कर लेते हैं दोस्तों। यदि कोई अंतरिक्ष यान पृथ्वी के केंद्र से पृथ्वी की त्रिज्या की दुगुनी दूरी पर हो तो उसका गुरुत्वाकर्षण क्या होगा? तो उसका जो गुरुत्वाकर्षण है दोस्तों वह दो पॉइंट चार पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगा। 91 नंबर प्रश्न है, जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ जलना प्रारंभ करता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे ज्वलन ताप कहते हैं।
निम्नलिखित में कौन सा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण है? तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण अम्ल को जल द्वारा तनु करना है। 93 नंबर प्रश्न है, रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप निम्नलिखित में से किसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है? किसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा दोस्तों? तो द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। उत्प्रेरक के संबंध में निम्नलिखित में से कोई सही है? तो उत्प्रेरक के संबंध में कौन सा सही है दोस्तों? तो उत्प्रेरक के संबंध में यह प्रतिक्रिया की दर को बढ़ाता है और यह सक्रियता ऊर्जा घटाता है। ये एक और तीन यहाँ पर सही होगा। तो option number B is the right answer. संपर्क विधि में गंधक अम्ल H two S O four के निर्माण में प्रयुक्त उत्प्रेरक क्या है? तो प्रयुक्त उत्प्रेरक जो है वी टू ओ फाइव है। निम्न में से किस प्रकार के तत्व में उत्तम उत्प्रेरक सिद्ध होते हैं? तो 96 का राइट आंसर हो जाएगा संक्रमण तत्व में, option number A. Chlorine gas बनाने की डीकन विधि में उत्प्रेरक के रूप में प्रयुक्त होता है। तो 97 का राइट आंसर हो जाएगा cupric chloride, option number C. Next है, कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को एल्कोहल में परिवर्तित करता है? तो ग्लूकोज को एल्कोहल में परिवर्तित कौन करता है दोस्तों? तो जाइलम जो है ग्लूकोज को एल्कोहल में परिवर्तित कर देता है। 99 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन रासायनिक अभिक्रिया है? तो कौन रासायनिक अभिक्रिया है दोस्तों? तांबे की एक तार को उच्च ताप पर वायु में गर्म करना एक रासायनिक अभिक्रिया है, ऑप्शन नंबर डी। वसायुक्त खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाने के लिए जिस बाहरी पदार्थ का इस्तेमाल किया जाता है वह क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है एंटीऑक्सीडेंट, ऑप्शन नंबर बी। तो अभी हम लोगों ने Gyan Bindu GS academy द्वारा जो बिहार दरोगा का पेड टेस्ट चलाया जाता है दोस्तों, उसका प्रैक्टिस सेट नंबर 4 देखा था। आशा करता हूं कि आज का ये क्लास आपको अच्छा लगा होगा। क्लास अच्छा लगा होगा तो एक लाइक, एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।